हेलो माइ डियर फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूटूब चैनल मेकाइनकल गाईड्स तो आज चे वीडियो में हम बात कर रहे हैं टूल इंजिन्रिंग की जो आपका एक चैप्टर है लोकेशन और क्लैंपिंग तो फ्रेंड इस वीडियो में हम इसे चैप्टर के टॉप 10 आपको यह पर पर यहां पर दिया गया किसी कारखंट की घुडबता को फशन है 5 पर आपको उप्शन दियेने जिन में एक उपसिन आपका सही है YouTube दर्साया जाता है तो इसी तरह आपका जो आप्षिन नंबर जो ए है वो सही हो जाएगा इसी तरह नेस्ट कुश्चन देख लेते हैं मोस्ट इंपोर्टन कुश्चन है आपको कोश्चन बोल्ड एक्जम पर मिलने वाले हैं जिक एमाँ फिक्चर का डिजाइन इसके आधार पर किया जाता है फर्स्ट ऑप्षन दे रहा है कारेखंड की सभी दिशाओं की गति के मैं आई उप्सञेध है जो आपका डि है वह सही है ते करते हैं कारेखंड के पदार्त की आधार पर करते हैं सवतंत्रटा की कुल कितनी डिगरी होती है फर्स्ट आप्शन दे रहा है किया आठी और फूर्थ आपको दियागया है फर्वर्थ आपडिया गया है लोकेशन के सिध्धान्त के अंतरगत 321 के सिध्धान्त में तीन अंक दरसाता है तीन दिशाओं या अच्छों को कारेखंड के तल पर गती को रोकने के रोकने है तो तीन पिनों के पिनों के प्रयोक को फquaड ऑप्षन दिए गया घुडन गती को ओरत ऑप्षन पर आपको दिया है पहले समतल के लंबव तलों को इन 6 में से एक ऑप्षन आपका सही है जो ऑप्षन नंबर जो इसका फ्रेंड भी है वो सही है कारेखंड के तलों के पर गती को रोकने है तो तीन पिनों का प्रयोग तो option number आपका जो भी है यह आपका सही है जी तरह नेस्ट question देख लेते हैं जो 5 number question है खराद मशीन में कारेखंड की गति को बांधने हेत उप्रयोक किया जाता है फर्स्ट option दे रहा है 3 जा चक, 4 जा चक और ये next third number option है जो call it चक और D number option दे रहा है उप्युक्त सभी तो फर्स्ट जो खराद मशीन यानि कि आपकी लेट मशीन में जो हम वर्क पीस को की गति को बांधने में तो हमारा कौन सा चक प्रयोक क किया जाता है है इन सभी चकों को हम प्रयोक करते है तो option number जो आपका D को सही है उप्युक्त सभी 5 number D है वो सही है इसलिए next question देख लेते हैं जो 6 number question है छेद द्वारा किसी कारखंड की स्वतंत्र गतियों को रोकने हे दू दो छिद्रों का प्रयोक किया जाता है सेकेंड ओप्शन देरा एक छिद्र तथा एक पिन का प्रयोक किया जाता है थर्ड ऑप्शन दे रहा एक छिद्र तता एक वी ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है और फॉर्ट ऑप्शन यहां पर आपको दिया गया है उप्विक्त सभी तो फ्रेंट कुछ ने बोला गया है छेद द्वारा किसी कारेखंड की स्वतन द्रगतियों को रोकने है तु दो छि ही है सिस का जो डी है वो सही उप्युक्त सभी सिद्धे नेस्ट कुछिशन को देख लेते हैं जो सेवन नमबर क्रिश्चन है समतल सतय वाले कारेखंड को स्थिर करने के लिए फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है कोनिकल लोकेटर का प्रयोग किया जाता है सेकेंड ऑप्शन दे है समतल सतय वाले कारेखंड को स्थिर करने के लिए हम फ्रेंट ऑप्शन नमबर जो इसका बी है वो सही है फ्लेट लोकेटर का प्रयोग किया जाता है तो ऑप्शन नमबर आपका बी है जो यहाँ पर वो सही है प्शीत है नेस्ट कुछिशन को देख लेते हैं जो व फ्रेंट लोकेटर किया जाता है log किया जाता है फर्ट आप्षण दिया गया है अब क्क का दिया दिया घृःए अफर्ट अब स्थापा कं प्रयोग की आगें तो सनकु आपक तो तक आपने चैनल को icon कि नोटिफिकेशन वो आपको मिल सके खुदूरे कारेखंड को सहारा देने के लिए फर्स्ट ऑप्षण देरा है को निकल का प्रियोक किया आता हुआ है सेकेड्ड ऑप्षन दे रहा है जैकिल लोकेटर का प्रयोक किया जाता है ठर्ड ऑप्शन दे रहा है ड्रिल बुस्ट अविस्थापक का प्रयोक किया जाता है और फूर्थ ऑप्शन यहां पर आपको दिया गया है वी लोकेटर का प्रयोक किया जाता है तो कुश्चन में बोला गया है खुर्द्रे कारेखंड को सह सहारा देने के लिए फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है संकु अविस्थापक का प्रयोग किया जाता है सेकंड ऑप्शन दे रहा है जैक पिन अविस्थापक का प्रयोग किया जाता है फोर्थ ऑप्शन दे रहा है वी अविस्थापक का प्रयोग किया जाता है तो कुश्चन में बेलना कार ठोस कारेखंड को सहारा देने के लिए किस लोकेटर का प्रयोग करते हैं तो ड्रिल बुस अब प्रयोक किया जाता है तो आप्षिन नंबर आपका जो सी है वो सही है ती ते नेश्ट कूशन देख लेते हैं जो जो ग्यारा नंबर कुस्चन है घोलाकार अत्वा अ प्रयोग कियाक है और तेरा है व या au area य 12 नंबर सिच्छन 10 ऌफ में यह घुना चाहिये व ये इसे कार्य थैंड को अच्छी प्रकार से जकरड़ न 00 चाहिए कर दया करना चाहिए इसके तलवराए कारेखंड की शतरै को छतिए moment नहीं किए जाना जाए इने डिया उप्सट्रेलंगी और फेktक कर आपको दिया गया उप्यूकत सभी तो बृइंट्ट्फ of फ्रेंट और यहां पर आपका जो option number जो सही है वह सही है इसक्रू क्लैम्ब देख्छा हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें और दोस्तों के साथ भी स्यार करें